अगाल तक्त साहिब दे सर्वता खालसा वल्लो साजेगे जथेदार जिकटार सिंह हवारा ने ते हाड जेल चों सिख पंथ देना एक संदेश पे जयाए एक तरा नाल जथेदार हवारा दा सिख कौम देना नराजगी पतर आए जेदेदार हवारा ने कितना किते इस पश्ट करनी कोशिश की ती है कि तिन साल पहला जिस तरह उनानू सरबत खालसा सद के अकाल तिक शाहिप दे जेदार दे ओधे ते निवाज़ा गया इसी बठाया गया सी आज उना नू उस ओदे ते बठाण वाले और ओदा निवाजण वाले पामे अकाल पुर्ख दी किरपा सद का ओदा निवाज़ा गया सी पर जड़े सिख आगुआ ने एए फैसला कीता सी के जथेदार हवारा जड़े ने उह कौम नू अगवाई देन गई तो बेमुख होग कोई रोसा गिलानी करना जांदा पर एक इतना किते उना दर्द है कि उन्हानू बिना पुछे मोर्चे लाउंदे मोर्चे जुकन दे फैसले ले जांदे रहे ने जथे दार हवारा एथे नहीं रुके उन्हा दी नराजगी दा सिखर देखो के ओए क कह रहें ने ने के उन् पुछ यानी जान हूं नहीं जानधा उना दी गल निभी जान दी उना दे नमाएंदे जड़े बरगारी मौर्चा बरगारी मौर्चा जोगे गुर्ग मौर्चाईb दी बैयादवी निभी उन्साफ लए जुड़े सी पर ओ ओ मौर्चा एगल्स्पश्ट हुन दी आइस पतर पर वी वार वर्स पष्ट कर देने के ओहुन मजबूर होंगे कोई सक्त फैसला लेनच पर जो गल इस वक्त दी सब तो वड़ी गल ए है कि की 2015 विच जदो गुरु गरांट साब दी बेयद भी दिया कर नावावा पर दिया ने जदो बैबल कला ते कोट को पूरा चे गोड़ी चल दी है उस तो बाद जदो उपरो थली नवंबर में ने चे सरबत खाल सा सद्या जानदा है ता उस तो ओदो जो माहौल बने आ सी ओदो ज इस गाल नो सपष्ट करेगी कि की हुन भी सिख कौम खास कर सरबत खाल सा सदन वाले ओह सिख आगू जथेदार हवारा नो अपना जथेदार मन देने जा ओहुन किसे होर नो जथेदार बनांदी त्यारी कर रहे ने जा फिर ओह सरबत खाल सा दे ले फैसलिया नो खतम करन ज होई ने आमर सिंग चाल एड़ोकेट ने जो के जथेदार हवारा दे कानूनी बुलारे ने ते इस मेरे इस मने बैठे ने सिख स्टूडन्ट फेडरेशन दे आओधे दी परदानगी दे ओधे तो कुछ दिन पहला ही जिना ने जथेदार हवारा नो मिलके अस्तीफा सांप प्रेंधाए करनेल सिंग्पीर मुहमाद जी ते नाल ही बने होई ने जसे खरहवारा दे तरम पिता ने जड़े तरहा गुर्छरंसिंग ने पते आले दोने जड़े इस चीथी वरे दसो के तुसी मुलाकातियों उना दे मन्जूर शुदा मुलाकातियों जिसे खरहवारा इसे उन्हा ने अचानक ही तो डे मुलाकाद समय लिख के दे दे देती जा पहला तो लिखके बैठे हो इसी हो. इस ती कल मुलाकाद देन से जी ते ग्यानि गुर्चन सिंग जी गह सानों थे ते उनन ना ने देती है. ये हो सक्दा उनने पहले उसे दिन लिखके रखी हुए ते नहीं दे दिती है क्योंकि ये वाक्यात कुछ ही दिना दे वेच वापरे ने इस करके उनने दे मानते इस जड़े वाक्या सी उनना दा परवाब सी उनने आपने जड़े मानते परवाब सी उस चिट्थी दे वेच गुने उना तक पुचाई जावे इस से करके असी तानो एक है चल देती है थे आ उन दीजिए गुर्जर्ण सिंग जी तुसी के कल मिलके आई उना नू तक की तानो लगदा है कि ए उना ने पहला लिखके बैठे जी चिठी जा तोड़े मौके दे लिखी है जा कोई होर नाल क कोई गल कही है तो नू उना जिस तरह मैं महसूस कर रहे हैं कि चिठी स्पष्ट है कि ओ बड़े ही निराश ने कौम तो जो हुंगारा मिल देया उना नो सिखा अगूँआ तो बड़े निराश ने जिस तन तो बरगाडी मोर्चा समापतो होया समापती होई है उस दी उस द पर इवन पहला ही लिखिया मैंनो कल तो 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 नहा ने बलाया बड़ी बाप पुझी आओ तुसी मैं कोई से नहा देना चाहूना ए उना दी पहला ही लिख भी सिए उना जड़ी पाम नामा उना दी तर्जमानी कर दी है इसारा उना जुड़े बागुए है जसो एगल सप अंड जी ने बेशक आप हुद्री कारवाई कीती है ओ प्रॉपर उना नू इस गल्दा वी ओ जिकर कर रहे ने जिस तरह उना ने कहा है के ओ पिछले कुछ दिना दिया खबरा उना कुल पहुंच रही है सान अखवारां दे कटिंगा दे रूप दे विच जिमे के मंजूरी हुंदी है जेल दे विच ता इस करके एक अलस पष्ट हो चुकी है यह चिठी चिठी नहीं है एक तरह ना उना दा एक निराशा पतर है ओ सिख कौम दे हूंगा रहे तो निराश ने सिख आगूँआ तो निराश ने खासकर जिना ने मोर्चा लाया सी ओ उस पष्ट कहरे न कि मैंनू पुछे बिना लाया गया सी मैंनू पुछे बिना चुकिया गया है आप खुदरियां की तीया ने उना दे नमाइन दे जान देने ता उना दा अपमान होंदा है ए जो गला ने ए कोई आम नहीं है गिया क्यों क्योंके सरबत खाल सा सद के जथेदार हवारा नू ज यह सब्सक्रामाइब सिक्ष्णाosition. इना नू सौंपयाते नाल सकती नाल किया के सरदार अमर सिंग चायल तो बगार इनू कोई जारी नी करेगा क्योंके उस अड़े चीफ स्पोक्स परसन ने सारे यां सिंगा ने बैठके इना नू जुम्मेवरी देती है ओ तो अड़े को लेना ने जारी कारता लेकन उना ने सब तो पहला तो मैंनू यस गल दी शाबाश दिती के जड़ा नूमंबर 1984 सिख नसल कुशी दा तुसी केस लड़िया जिनू दंगे कहीं दे सी तुसी नसल कुशी प्रूब करवाया और आज पामे जो मर्जी क्रेड़िया लेन दी गल कर रहे है पर जिमे गवामा नू और जिस तरीके देनाल तुसी उन्दे चे वर कीता ते मैं समझना के मेरे लिए बड़ी वड़ी गले पाईज गतार सिंग होवा रादी शाबाश दूसरी गलोना ने गल कई के जड़ा बरगाडी दे वेच जो को जबापरे आज मैं बापू गरचरन सिंग जी नू ओ लेटर दे दिता ओ चाल साव नू देन के तुसी नाल होक के एस नू प्रेस दे वेच चंगे टांग देनाल मेरी गले जड़ी कौम तक चली जावे सो आज जो मैं मसूस करदा के जमें चाल साव दा एक अपना सभा आए के ओ चाउंदेने कौम दे वेच एक ता ओ चाउंदेने ये दो बार गैसी स्टेज थे जेस तरीके देनाल जमे अपमान होंदा रहा है लेकन मैं समझना कि सेख दा गोनी ये हुए कि ओ अपना अपमान सह के वी कौम दे पलेवास्ते कौम दे दर्दनू मोकरा के ओथे करे जड़ी फांड दी गल चाल दी एवी ओथे आपने दुस्वांदे दे वेचों वेच सेवा करके आये दो बार कीत सिंगते आप सी उंगल चोकर दे शां बादलां दे उपर ते अज साड़े उपर क्यों कौम उंगल चोकर रही है सब तो बड़ा सवाल है या कि असी किते गल्ट होगे वो कौम जड़ी पबाँ पार होके तन मानते तन सेख दे को तेनी चीज़ जाने हो तिनने बर गाड़ी मोर्चे तो निशावर करती हैं लेकन फेर भी आज कौम नराशा दे वेचे ते जथेदार सावनू जडियां जेल दियां उससे लीखां पिशे जाके भी ये मसूस हो रहा है के मेरी कौम दे वेचे डीवडी नराशा क्यों आई असी मोर्चा लारे सां हजारां दी तदा दे व फेल होई हो रहे लिए फेल होई हैं लेकन एथ आप महारा काठ जड़ा तेन वार एक दो तेन नी गलों दी ए तिन ना वारी काठ जड़ा होया है उसकाठ ने दुणिया नू दासे देता के कौम जड़ी है ओ सरकारां तो नराज चायो केंदर दी सरकार हुए चाय राइदी पूरे करने चाहिए देया ये तिन्ने मंगा कोई गल्द नहीं है तिन्ने मंगा जायज ने और जेस तरीके दे नाल बगानगी दी पामना लेके से कौम चाल रही है ये जे इस से तरह साधे नाल हुंदा रहा ता फिर साधनू आउन वाले समय देवेच जेस तरह अत्वादी बखवादी दैस्त घर्द ते होर शब्द लाला के बोली जा रहे ने आज ता पूरी दुनिया देवेच जेड़े उत्थों दे राश्टर पती ने उत्थों दे परदान मंत्री ने उत्थों दे सेनटर दे मेंबर ने ओ कौम दे हाक देवेच खड़े ने चाहे नैंटी ए जड़ी है पंज प्यारे या पंज जथेदार ने जड़ी है कि रवाइत सिख प्रमपराच रही है उन्होंने भी उसे नोगे तोर ने आप पंज मेंबरी कमेटी बनान दी जड़ी है कि अग पर हरानी दी गल ए है कि जथेदार साब कौम नूं हुक्म ना दे के 111 बेंती कर दे प्रतीत हो रहे है जेकर जथेदार हवारा नूं जथेदार मन दे ने जिना ने बरगाडी दा मोर्चा लाया है या जिना ने उन्हान नूं सुरबत खाल्सा साथ के जथेदार बनाया है ता ओ अगर मन दे ने ता जथेदार अज इस स्थीदी पहुंच गे ने कि ओ एक के रहे ने के मेरे नमांद़न दा अपमान होई ज़ दार हवारा आपते आ नहीं सकते जेल विच बंदने जिटी भी हुए ओना जुट ने जड़े जड़े परिलीज कर दे ने जड़े होना दे पितास मांजीना न वगर मन दे ने बापुजी ओ जेल जो लेके आये ने देखो इस काल नूं इनी बड़ी पदर दे उचेलाण न नी जाहिदा देखो पहले पने दे उते ही ओपना सपस्ट करदने लिखेंसे लिखेंसे मैं सपस्ट करना चावँदा है क roku पेशक मैंनू नजर अंदाज करी रखो पर कटो कट जेड़े वरकर संगर्ष जिंद जान नाड होए जिंद जान होए हों संदर संगर्ष उस हिस्सा पारे हों उना वरकरां दाता हक बनदा है कि कोई वी फैसला लेड़ लगे उना नू प्रोसेच लिया जावे जा उना दिया उना दियां पावनावादा सतकार किता जावे जा जिना बंदी सिंगा दे रहाई दी गल हुंदी है ता उना दे परवारा नाड तालमेल वी रखे आ जावे मतलो जे एक गल्ला है ने ता उह लिख रहे ने ना उम भासूस कर रहे ने जेड़ी हो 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 उननों बोलन दा मुकानी देता गया, यह उनना दे मन्चे एस मामले ने पर बाप बाया रंजश पैदा की ती, सो एगाल आपनों इननी उशालनी ने चाहिए दी क्योंकि एसाड़ा आपसी जड़ा मेल प्लाप है, वो बड़े प्यास सतकार ना अगे तो ठीक हो सकता है, उनना ने पापना मन्दसियां असी नहीं सबकों दुझे सजणाने जिनना ने कोई इनना पामनावान अगे पैदा क किता है, उनना सोचना चाहिए पैगे तो ना आओना, सो एगाल आड़ी जड़ी है कि या इंपॉर्टेंट ने, इंपॉर्टेंट है या पी जड़ियां पांथक जथे बंदियां ने बरगाडी मोर्चे बारे जो कारवाई कीती है, उननों के तां दूर करना है, उननों जड़े बड़ मुले सजाओ देते ने, इनन दे भी अमल जड़ा करना, सिक पांथ दे कले कले आगू दा फरज बंदा है, तुसी की महसूस कर दे हो कि जिना ने उनना दे नमाइंदेयां दा अपमान कीता है, जिना ने मोर्चा लाउन लगे नी पुछया, मोर्चा चुकल मनने चाहें ना मनने, ए बिलकुली एदिना उनना दे शक्षियत ते बिलकुल नी फर्क पेंदा, ओ ऐस वले इंटरनेशनल लेवल ते सिक पंथ दे वेच एक मानता जोग लीडर जड़े ने स्ताफत हो चुके ने, सो ए गलना जड़ियां ने उनने इस करके लिखियां ने पि ए अगे साथ को गल्तियां हुदिया निया ने अगे गलतियां नहीं होनिया जाएदे ने लिकन एदा ए निमतल बलना जाएदा पे शिख पंथ देवेच जे कोई ऐसरांती ग्रल हो है दो उसिख पंथ देवेच बाड़ा पॉन लेड़ा कारन बढ़े एक अगलना जेड उना नू सब तो वड़ी मानता दिती जावे उना नू मानता देनी मतलब या सारे पंथ नू मानता देनी है उना नू मानता देनी है पंथ दिया रवैता दिया कदरा कीमता दिया जेडिया ने उनना दा जेड़ा है उननो ठीक टरीक देर नालचलाओन दी गाल हो सकती है सो एक गाल जड़ू ऑफ जड़िये है जठ्दर साभ ने लेखते देता है लेकन जठ्दर साभ सब तो बड़ी सोचनी है वो सिर्फ ते सिर्फ असारू है पिस सिख पंत दी चर्दी कला ली आपां सारे अनू कदब पुटने जाएदे ने पिछलियां गलां चित्व के पिछलियां गलां बचार के पिछलियां गलां ते जड़े है आप स्वेधी बाद बदाद पैदा करके जड़े इंटर्नल होना चाहिएदा ना के लोकां तक होना चाहिएदा चाल साब एक उसी चिठी जिमें बापुजी ने दस्या है कि भीते कल ही मंगलवार नू ए तिहार जेल दे विच मुलाकात करके आए ने उन्हाने लिखी हो इसी ते इना नू दिती है ते के कऊर जाप 야 है कि अ उसी मेडिया दे विच जारी की ती है कि उन्हाने कि यिपन्ज दे ते कृषग करने उना नू रहा जाए जड़ेखे मैठ जड़े विचे की त Whose ला दाने दा पांज हीए। मेरा स्वाल सर तुम मैं तोड़ा सप्ष्ट कर देना है एक चिठी जिना तक पहुंचारी है यदे शुबचिंत का तुसी कहँए है शुबचिंत का निरसंद ने यह ने के जड़े मौर्चे दी अगवाई कर रहे सी के सो उन्ह नहीं मननोंगे ना कि तुस ही साब का जैसे तरह काल तक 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 गानी गुरबचंण सिंग नो कहोंगे ज陽 मजुदा गया जी इन फोर्फित सिंग ओना नुो कहूंगे, जला मंदे, जला में अगया हग और जहा मदा जंगारी है कोई कहेरे है कि में पुछिं जला और कोई अगया है कि वुछ नहीं कीथा है करूं को बाइट है कि मैंनों पुछे बिना सारा कोई उन्दारीया तक किमें पहुँचेगी कि मैं ऊसी जरिया हां मीडिया जरिया है कोई और भी तरीका है कोई मुलाकात सबब है बंडा होना नाव्या ड़ी को बहुत क्योंकि क्ले जथे दार रानली सारे पंथली पैजिसरम बिवेंदी कीती है जथे दार ए नहीं मतलब भी आसी एता अनुची ठीड़ी है प्रेस दे रही होना ने उना ते नाल्व साधे ना गलां बाता हो दिया रही दिया ने मिल्दा भी जड़ा जड़ा है कोई ना कोई रा कड़ांगे ते नेडे ओंदी गाल होएगी इस करके आंज मेंबरी कमेटी शेती ही कैम किती जावेगी ओ जदो पंथक नमाइन दे सार आनल गलबा तो चलेगी जवे उना ने क्या कि काली देवेच होन को और मोर्चा लाउन दी जगां तानू सिर जोड़के बैठना चाहिएदा आपनिया कमजोरियानू वाचना चाहिदा किते किते की की होया है ना के एक दूसरे दूपर जुम्यवारी सोटके के एक नू दोशी बनाया जावे जहां दो हैं देचे दोशी ने इंद वेच जे दोशी ने ता सारे ने जे दोशी जे मांड मांड साव दी एक जरूर गाल सी जेडी होना ने पहले दन कही सी एक जून दो यार ठारानू के मैं कला बैठा मेरे कुल कौम दियां जथे बंदियां और जाना आओन मैं ओदो उठांगा जदो पिंजावदा मुख मंतरी यते पहुंचेगा ते तेन मंगा मन के जावेगा सो मांड साव ने कीती काली कीती उन्दा भी उना ने जिकर कार देता जे मांड साव ने यंदे वेचो होर कोई गला किसे ने कीती हैं पर मैं ये गल कहनी चाओना के खालसा पंथ दी एकता जड़ी है पंथ जथे बंदियां दी एकता क्योंके जेल लांद भी जड़े नजर बा आज सज्जन कुमार वर गयानूं उमर कैद मौत दे आखरी पालता के जेल देविच रखन दी गालता हो रही है लेकन पंदरा देन दी उनू नाल सुहूरत दिती जा रही है लेकन इते सलमान खान वर गयनू पहला अदालते देविच बाउंड कीता जान्दा ते फिर उनू ग पासे रहके के कौन गलते कौन ठीक है इस दा फैंसला जड़ा है संक्त रूबेच कीता जावे सिंग साब दा कहना आए है थोड़ा पर चिठी तो हटके जड़ा गल करने हैं जी फिर दुबारा आखर चिक वर फिर चिठी दा मुदा चुहांगे बाप जी तुसी मिलके आई यह पता लगया सी के जथेदार साब जथेदार जगतार सिंग हवारा दी सेथ ना साजाए हुन की हालात ने उना दे से तो उना दी देखो जिस तरह पिसले समय चे उना ते ते सद्द होया उदे करके कहीं अंदर उनी जिड़े नुकसे उना दे स्रीच चेहें पर उदे बावी उद भी वो फिर भी बहुत चड़ी कला चेहें हर टेम उदा सुक्र कर दे ते कौम दी चड़ी कलाई होना दा न पर ओ फिर भी कोई किसे तरह ना कम जोरी याड़ा पक नहीं रख दे जदो मी मैं मिलन जाना चड़ी कलाड़ी गल चड़ी कलादा ही कौम नू सनेहा होना दा हूंदा कौम बारे यो जादा फिक बांदे ना के अपने नीजी ओ किसे वो सबास दे तो ऐसी गल्बत कीती है ज जड़ी ये ना किती जाए ते संगर्षडे अगले प्रावल चलेए जिस्ते उनने मुक्त ओर दे होते जोर देता है के पंच मेंबरी कमेटी बनेते हो कमेटी ही फैसले करें पर छिठी दे जो दुज्ये पहलों सी के जिधे जिधे उना दी नराजगी चलकी है जिधे जिध कर देने क्युंकि ओहो जिम्हें के चाल साहफने किया कि जुम्हें बापु जी ने भी किया है पिर 음식स Łव्हमस साप है कि ओ पंथा नası पंथे हागी न पंथे जो पंथे पंसाफлом दे जो केंदर टे उना मननना जड़ा हैगा इस सिखर वायता मुताबक इनू को और अवग्या मननी जान दी है सो उन्हाने एक सपस्ट कर दीती है कि जेकर फिर भी सारियां गल्नाचों दुवारा सही ना हुए जो उन्हानों गल्त लगया है जेड़ा आपा सारा जिकर कीता है कि में उन्हान जथे दार तो पुछे मिना मोर्चे लगे मोर्चे उठे ने कि में अपमान होई ने ता उन्हाने एक गल्स पस्ट कर दीती है जो मैं पढ़ दना जो उन्हान दे शब्द ने हथ लिखता है हुण जेकर पंज मेंबरी बनाए जान दे कई पंथ दर्दियां दी राये ते अदार्त फैसले नू नजर अंदाज करके आप खुदरे टंग नार संगर्ष बारे फैसला करके संगर्ष नू अद्व चाले डोबन दा यतन किता गया ता दास यानी के जिकतार सिंग हवारा क यह सबते हैं के तो जिकतार सिंग हवारा नू तिन साल पहला जथेदार अकाल तखत जड़ा बढ़ाउन दा फैसला लेड़ वाले हून कि थे खड़े ने सिख कौम ने अगला फैसला जड़ा हैगा की करना है तानवाज जी